La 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 la.
Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मस्त हेल्पफुल वाला वीडियो लेके आई हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि हम नाभि में बस एक थोड़ी सी और छोटी सी चीज़ डालकर हमारे पूरे शरीर में क्या-क्या बदलाव ला सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। अगर चैनल पर नए आए हो, पहली बार आए हो तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ, आपके फैमिली मेम्बर्स के साथ, क्योंकि ये वीडियो जो है ना आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। और अगर मेरे पुराने वाले सब्सक्राइबर हो तो आप सभी को पता है कि क्या करना है, आपको करना है लाइक और आपके फ्रेंड और फैमिली मेम्बर्स में करना है शेयर। तो चलिए फिर करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो नाभि हमारे शरीर का वह हिस्सा है जहाँ हमारे शरीर में बहत्तर हज़ार नर्व्स होती है जो हमारे नाभि पर आकर मिलती है। तो नाभि का, नाभि शरीर का वो हिस्सा होता है जहाँ पर अजन्मा जो बच्चा होता है वो माँ के पेट में, अजन्मा मीन्स माँ, माँ के पेट में जो पलने वाला बच्चा है जिसने अभी तक जन्म नहीं लिया है, वो वहाँ से मतलब नाभि द्वारा अपना पोषण लेता है, हेल्दी बनता है, उसकी ग्रोथ होती है। तो नाभि की वजह से ही ये सारा कुछ हो सकता है। नाभि में तेल डालने के बहुत से फ़ायदे हैं, वैसे तो अनगिनत फ़ायदे हैं, बट जो जो मैंने खुद पर ट्राई किए हैं या तो फिर मेरा जो एक्सपीरियंस है वो मैं साथ शेयर कर रही हूँ, ना कि ऐसे ही मतलब बस वीडियो उठाया और डाल दिया, ऐसा नहीं है। तो मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है ना फ्रेंड्स, वही मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करना चाहती हूँ। तो सरसों का तेल लेना है आपको। वैसे तो अलग-अलग काइंड ऑफ के तेल आप ले सकते हो अलग-अलग फ़ायदों के लिए, बट सरसों का जो तेल है ना वो इतना माइंड ब्लोइंग है, इतना मतलब उसके फ़ायदे अनगिनत हैं। तो आप, मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप नाभि में डालने के लिए ना सरसों का तेल का ही यूज करें। तो मैं आपको बता दूँ, पहला फ़ायदा है नाभि में तेल डालने का, हमारे आँखों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। हमारे आँखों में अक्सर जलन होती है, खुजली होती है, अगर नाभि में तेल डालते हैं ना तो आँखों की रोशनी तो बढ़ती ही बढ़ती है, बट हमारी जो आँखों में आने वाली खुजली जलन जो है ना वो सब कुछ मतलब दूर हो जाता है। तो बहुत अच्छा होता है आँखों के लिए। बस हमें दो से तीन ड्रॉप ना कॉटन में लेना है और नाभि में रखकर रात को सो जाना है।
और दूसरा फ़ायदा है जिनके होठ रूखे होते हैं, सूखे होते हैं, फटे ड्राई होते हैं और खून भी निकलने का मतलब शुरुआत हो जाती है। बहुत से लोगों के लिप्स ना ब्लैक भी होते हैं तो उसके लिए भी नाभि में तेल डालना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है गाइस। मैं आपको क्या बताऊँ, इससे हमारे जो लिप्स हैं ना वो सॉफ्ट रहेंगे और मतलब नेचुरली पिंक रहेंगे। तो नाभि में हमें ना थोड़ा सा तेल डालकर मसाज कर लेना होता है रात में, बहुत अच्छा उसका रिजल्ट आता है। तो थर्ड हमारा जो फ़ायदा है वो है पेट दर्द के लिए। जिनको पेट दर्द होता है, हमेशा गैस गैस होता है, पेट का मतलब कुछ ना कुछ प्रॉब्लम शुरू ही होता है पेट का, तो उनके लिए भी ये जो सरसों का ऑयल है वो बहुत ही अच्छा माना गया है। और मैंने खुद से ट्राई किया है, मेरे बच्चों का जब भी पेट दर्द होता है ना तो मैं उनको, उनका जो पेट है उसको ना मतलब जो मालिश करते हैं हम, हल्के हल्के हाथ से मालिश करनी होती है, पूरे नाभि में नहीं, पूरे पेट पर हमें थोड़ा सा ऑयल लेना होता है। तीन से चार ड्रॉप ऑयल ले लीजिए आप सरसों का, और बस हाथ एकदम मतलब स्लोली स्लोली घुमाते हुए, और फिर बस 10 या 15 मिनट में जो गैस की प्रॉब्लम है, जो पेट दर्द का प्रॉब्लम है वो चला जाता है। तो ये पेट दर्द के लिए भी बहुत अच्छा माना गया है। और बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको घुटनों में दर्द होता है, तो हमारा नेक्स्ट जो फ़ायदा है वो घुटनों के लिए है। और घुटने में दर्द होता है, बहुत ही ज़्यादा पेन होता है, ऐसा नहीं है कि मतलब जो बुज़ुर्ग हैं हमारे उन्हीं को होता है, तो अभी तो हर हर एक मतलब हर एक एज वालों के घुटनों में दर्द होता है, जो हमारे जॉइंट होते हैं वहाँ पर दर्द होता है। तो बस ये जो ऑयल है ना सरसों का, इससे हमें मालिश कर लेनी होती है, जिससे जो दर्द है ना वो तुरंत ही मतलब गायब हो जाता है। तो नेक्स्ट वाला जो हमारा फ़ायदा है वो है हमारे ब्लड सर्कुलेशन के लिए। तो नाभि में तेल डालने के फ़ायदे एक ये भी है कि हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन है वो ठीक रहता है, हमारा शरीर हमेशा एक्टिव वो हेल्दी रहता है। तो बहुत अच्छा होता है हमारे नाभि में। बस आपको ज़्यादा तो कुछ करना नहीं है, नाभि में दो से तीन ड्रॉप डाल लो और बस हमेशा के लिए अपने पूरे मतलब जो प्रॉब्लम्स है उससे छुटकारा पा लो। तो नेक्स्ट हमारा फ़ायदा है कि हमारे शरीर में जलन, खुजली अक्सर होता है ना समर के टाइम में, तो जलन होती है, खुजली होती है और हमें मतलब ना ऐसे विटनेस सा होता है तो हमारे शरीर में एनर्जी नहीं रहती है तो इस वजह से ना हमें थोड़ा सा मतलब ये होता है, हमारे शरीर को थकवा ज़्यादा आ जाता है तो इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए आप नाभि में तेल डाल सकते हो, उससे भी आपको निजात मिलेगा। और कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा थक जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा मतलब यंग क्यों ना हो, फिर भी उनको ऐसे मतलब ये होता है, उनके अंदर बिल्कुल भी एनर्जी नहीं रहती है और वो आलसी हो जाते हैं। तो नाभि में तेल डालने से ना वो बहुत ही स्ट्रांग, उनके मसल स्ट्रांग होते हैं और उन्हें एनर्जी भी मिलती है तो बस एक ये फ़ायदा है। और लास्ट और बेस्ट फ़ायदा हमारे स्किन के लिए है। हम हमारे स्किन के लिए क्या नहीं करते, बताओ तो आप। बहुत कुछ करते हैं हमारे स्किन के लिए, ये लगा लो, वो लगा लो, और इतने ज़्यादा महँगे महँगे प्रोडक्ट लगाते हैं, उन, उनका मतलब यूज़ करके हमारे स्किन पर कुछ होता तो नहीं है असर, बट ना वो चीज़ें जो हम केमिकल वाली जो चीज़ें हैं हम वो यूज़ करते हैं ना तो हमारे स्किन पर वो दाग धब्बे छोड़ जाते हैं। किसी के चेहरे पर रिंकल्स होते हैं, किसी के चेहरे पर दाग धब्बे होते हैं, तो ये सब छुपाने के लिए या तो फिर हटाने के लिए हम बहुत से ऐसे क्रीम का यूज़ करते हैं। मार्केट में बहुत हर एक तरह की मतलब क्रीम अवेलेबल है, बट इससे ना आपको कोई और कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। आप बस अपने नाभि में थोड़ा सा तेल लगा लो, थोड़ा सा तेल डाल लो और कॉटन की हेल्प से डालो और रात को ऐसे ही डाल के छोड़ दो, दो से तीन ड्रॉप। आप देखोगे, खुद देखोगे आपके चेहरे पर मतलब एक अजीब सा एक चमक, एक ग्लो आएगा आपकी स्किन पर। तो ये बहुत ही मस्त होता है और बहुत अच्छा और बहुत सरल उपयोग है इसका। तो इसे यूज करने में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। तो बहुत ही आ, मतलब बहुत आसानी से आप इसका यूज कर सकते हो। बस एक एक चीज़ लानी है आपको, वो आपके किचन में ही आपको मिल जाएगी। अगर आप ये ऑयल का इस्तेमाल करते हो, सरसों के तेल का, तो बस नाभि में अपने तेल छो लगा लेना है, छोड़ देना है कॉटन की हेल्प से, तो आपकी जो स्किन है ना वो नेचुरली ग्लो करेगी। और और हमारे बालों के लिए ये इसका जो रिजल्ट है ना, ओ my God, इतना अमेजिंग है ना यार। जिनके मतलब कम उम्र में बाल पक जाते हैं, मीन्स सफ़ेद हो जाते हैं, या तो फिर जिनके हेयर की ग्रोथ नहीं होती है, जिनके हेयर फॉल होता है, उनके लिए तो ये रामबाण इलाज है गाइस। सच्ची में बता रही हूँ, मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स हैं सरसों के तेल के। आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और आपका एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिएगा। बहुत मस्त आता है इसका रिजल्ट। तो मैं तो अपने आप पर खुद खुद पर मतलब बहुत बारी ट्राई कर चुकी हूँ। और इससे ना हमारा जो फैट है, बेली बटन के पास का जो फैट होता है, मैं ये नहीं बोलूँगी कि हम पूरे मतलब हमारा जो वेट लॉस है पूरा हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। बट जो बेली बटन के पास का जो एरिया है वहाँ का जो बड़ा हुआ हमारा जो पेट होता है, वहाँ का जो फैट होता है, वो इससे ना आ, कम हो जाता है बिकॉज़ इसमें बहुत ही ज़्यादा ये जो ऑयल है ये बहुत गर्म होता है तो ये हमारे फैट को बेली बटन के पास का जो फैट होता है उसे रिमूव कर देता है बहुत ही जल्द। तो आप इसे सिर्फ और सिर्फ पंद्रह दिन यूज कीजिए, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होगा। आप यूज कीजिए, आपका जो एक्सपीरियंस है वो मेरे साथ शेयर कीजिए। तो बस मैं आप लोगों के लिए यही मेरा जो वीडियो है वो लाई थी। आई होप सो आप लोगों को मेरा ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। और अगर आपको ज़रा से अभी मेरे पर ट्रस्ट होना तो आप ज़रूर से यूज कीजिएगा और मुझे आपका एक्सपीरियंस शेयर कीजिएगा नेक्स्ट वाले वीडियो में। देते हैं आपकी इजाज़त, तो करते हैं वीडियो का एंड। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना, न्यू हो तो सब्सक्राइब डेफिनेटली करना। चलिए फिर मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। है तब तक के लिए बाय बाय।